नमस्ते फ्रेंड्स, Income Tax related और एक वीडियो में आप सभी का स्वागत है। Income Tax deduction series के इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे कि senior citizen टैक्स पेयर उन्हें बैंक अकाउंट पर मिलने वाले इंटरेस्ट का Income Tax कैसे बचा सकते हैं। तो यहाँ हम लोग बात करने वाले हैं Income Tax act के section 80TTB के बारे में। इस section के अंतर्गत senior citizen टैक्स पेयर को बैंक अकाउंट पर मिलने वाले इंटरेस्ट का deduction मिलता है। senior citizen टैक्स पेयर अगर किसी भी bank, banking company, cooperative society या पोस्ट ऑफिस में कोई भी saving account, fixed deposit, RD या टाइम डिपॉजिट करते हैं और उस पर उन्हें इंटरेस्ट मिलता है, तो उस सारे इंटरेस्ट में से इस section के अंतर्गत deduction क्लेम किया जाता है। जो senior citizen इस section के अंतर्गत deduction क्लेम करते हैं वो section 80tta के अंतर्गत deduction क्लेम नहीं कर सकते। senior citizen टैक्स पेयर के पास में ऑप्शन है, या तो वो इस section के अंतर्गत deduction क्लेम करें या section 80tta के अंतर्गत deduction क्लेम करें। तो इस section के अंतर्गत जो मैक्सिमम deduction मिलेगा वो मिलेगा 50,000 रुपये का। टैक्स पेयर को उसे saving bank account, fixed deposit, RD या टाइम डिपॉजिट पर जो इंटरेस्ट मिला है उस सारे इनकम की टोटल करनी होगी। उस इनकम को पहले Income Tax रिटर्न में दिखाना होगा और उसमें से मैक्सिमम 50,000 रुपये का deduction क्लेम करना होगा। अगर टोटल इंटरेस्ट 50,000 रुपये से कम मिलता है तो जितना इंटरेस्ट मिला है उतना deduction मिलेगा, और अगर इंटरेस्ट की अमाउंट 50,000 रुपये से ज़्यादा है तो 50,000 रुपये तक का deduction मिलेगा और बाकी अमाउंट पर टैक्स भरना होगा। अब यहाँ हम लोग इसे एक एग्जाम्पल के माध्यम से समझते हैं। यह इस उदाहरण के अंदर टैक्स पेयर को जो इंटरेस्ट मिला है वो है 70,000 रुपये। इस इंटरेस्ट को टैक्स पेयर को पहले अपने Income Tax रिटर्न में दिखाना होगा और उसमें से 50,000 रुपये का deduction माइनस करना होगा और बचे हुए 20,000 रुपये पर टैक्स लगेगा। यह एक दूसरा उदाहरण है। इस उदाहरण में टैक्स पेयर को 40,000 रुपये का ब्याज मिला है। अब इसमें से टोटल 40,000 रुपये का deduction इस टैक्स पेयर को मिलेगा। तो इस तरह से senior citizen टैक्स पेयर उन्हें बैंक अकाउंट से मिलने वाले इंटरेस्ट इनकम पर Income Tax बचा सकते हैं। आशा करता हूँ इस वीडियो की जानकारी आपको यूजफुल लगी हो। अगर इस वीडियो की जानकारी आपको यूजफुल लगी है तो वीडियो को लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए। धन्यवाद।